सवाल है मेरा BCCI और उनके अंधे भगत से, जो भी है, टीम मैनेजमेंट है, कप्तान है, जो भी।
और भाई 215 और मोहम्मद siraj का भाई 3 विकेट लेना और kuldeep yadav, अरे भाई साहब आग लगा दिया भाई, आग।
और kuldeep yadav ने फिर एक दफा सारी इंडियन क्रिकेट फ्रेटर्निटी को याद दिलाया, चाहे टेस्ट क्रिकेट हो चाहे ODI cricket हो, मेरी रिस्ट में जादू बहुत है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल CRICKET CARNAMA में। दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच खेले जा रहे दूसरे ODI match में भारत ने श्रीलंका को 215 रनों पर ऑल आउट कर दिया। इस मैच में kuldeep yadav ने शानदार 3 विकेट और मोहम्मद siraj ने भी 3 विकेट लिए और umran malik ने 2 विकेट लिए। दोस्तों, इस मैच में यजुवेंद्र चहल की जगह kuldeep yadav को खिलाया गया और kuldeep yadav ने शानदार परफॉर्मेंस दी। kuldeep yadav की इस परफॉर्मेंस के बारे में पाकिस्तानी media का क्या कहना है, सीधे चलते हैं वीडियो। लेकिन इससे पहले यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
सवाल है मेरा BCCI और उनके अंधे भगत से, जो भी है, टीम मैनेजमेंट है, कप्तान है, जो भी। देखिए, विराट कोहली का आ रहा है, एक साल पहले खत्म हो गया, ठीक है कि नहीं?
हम्म
Who is responsible now? The match winner is being kept out, जिसका नाम है kuldeep yadav.
हम्म हाँ,
आया उसने rizwan haider साहब 80 रन वाली पार्टनरशिप में मेंडिस, असलंका और the nemesis of Indian team Mister Shanaka, the last match centurion, the one and only, the six hitter, the boundary hitter, the फलाना, the ढमकाना, किसने आउट किया? kuldeep yadav. और देखें अक्षर और कुलदीप की जोड़ी उतरती है, कमाल। आज खेलता कुलदीप, आप ईमानदारी से बताएं, अगर चाहल को मसला ना होता शोल्डर का,
नहीं नहीं, वो तो कैप्टन ने खुद बोला कि नहीं खेलता।
आप अंदाजा लगाएं, ये इसको सजा दी जाती है मैच जिताने की, मैन ऑफ the match होने की।
हम्म हम्म
क्यों कुलदीप बाहर होता है? मेरा सवाल ये है। आप ये देखें, 102 तक एक ही आउट था।
रोहन कह रहा है फिक्र ना करें, अगर वो ठीक हो गया चाल तो अगले मैच में फिर ये बाहर ही बैठे।
मैं भाईजान ये बात कर चुका हूं, इसको सजा दी जाती है। ये यकीन दिलाए मैं मैन ऑफ the match नहीं लूंगा, विकेट लूंगा, मैच जिताऊंगा, लेकिन मैं मैन ऑफ the match नहीं लूंगा, तो फिर ठीक है।
हम्म।
आप umran malik का पेस देखें, आप siraj की फायर देखें, आप कुलदीप का वेनम देखें, आप अक्षर की स्मार्टनेस देखें, आपको सिवाय शामी के everybody you are watching Team India which is ready to dominate.
और भाई 215 और मोहम्मद siraj का भाई 3 विकेट लेना और kuldeep yadav, अरे भाई साहब आग लगा दिया भाई, आग। भाई एक से बढ़ के एक बंदा खेल रहा है भाई, क्या हो गया आप लोगों को? <laughs> ये एकदम से भाई इतनी जबरदस्त बॉलिंग कहां से आ गई भाई साहब? <laughs> T20 में तो रुला दिया था हमें। <laughs> अभी एकदम से भाई इतना जबरदस्त परफॉर्मेंस भाई मैं बता नहीं सकता भाई, मेरे को यकीन तो नहीं हो रहा था जिस तरीके से बॉलिंग कर रहे हैं भाई, जिस तरीके से फील्डिंग कर रहे हैं भाई, अनबिलीवेबल भाई, अनबिलीवेबल भाई। 50 <laughs> भाई बॉलर्स ने तो भाई 10 आवर्स खा लिए भाई, <laughs> हड़प कर लिए 10 आवर्स भाई। <laughs> 40 आवर्स में ही भाई RIP भाई, <laughs> श्रीलंका टीम के लिए RIP भाई। कोई बात, kuldeep yadav ने क्या डाला है भाई, श्रीलंका की टीम को समझ में ही नहीं आ रहा था कि कहां से डाल रहा है ये बंदा। <laughs> और भाई I can't believe भाई, I can't believe ये कैसे मैच चल रहे हैं भाई, ये क्या हो रहा है भाई, ये कितना खुशी का समा है, ये कितने खुशी के दिन है भाई। इस तरीके के मैच दोस्तों आप लोगों को पता है बहुत कम देखने को मिलते हैं, बहुत कम ऐसा टाइम आता है जब हमें ऐसे मैच देखने को मिलते हैं जिस तरीके जब भी अल्लाह हमें खुशी देता है तो पड़ोसी को गम देता है। <laughs> रात से मातम छाया हुआ है पाकिस्तान के अंदर भाई साहब। देखिए पाकिस्तान की टीम पे अगर हम बात करें ना, पाकिस्तान की टीम पीछे क्यों है दोस्तों, उसका रीजन आज मेरे से आप सुन लें भाई। पाकिस्तान की टीम के जो ओपनर है ना दोस्तों, वो टीम के लिए नहीं खेल रहे, और ये नहीं समझना कि ये मैं इसलिए बोल रहा हूं कि हम पाकिस्तान के अगेंस्ट।
फिर kuldeep yadav का मैजिक आया और kuldeep yadav ने फिर एक दफा सारी इंडियन क्रिकेट फ्रेटर्निटी को याद दिलाया, चाहे टेस्ट क्रिकेट हो चाहे ODI cricket हो, मेरी रिस्ट में जादू बहुत है, मैं एक स्पेशल चाइनामैन बॉलर हूँ। अब ये फिर ना ड्रॉप हो जाए तीसरे ODI ऐसे, क्योंकि kuldeep yadav बेचारे यही हैं, जब भी वो कम बैक करते हैं कभी वो 5 विकेटें ले जाते हैं, कभी वो 8 विकेटें लेकर टेस्ट मैच जितवा देते हैं, फिर वो अगले मैच से ड्रॉप हो जाते हैं, हालांकि विकेट पे भी स्पिन मौजूद हो। तो 102 रन के ऊपर 67 17वें ओवर के ऊपर दूसरी विकेट गिरी और उसके बाद फिर विकेट गिरने का सिलसिला जारी रहा। kuldeep yadav ने बड़ी खूबसूरत बॉलिंग की और सारी बड़ी विकेटें अपने नाम की। कुशाल मेंडिस की विकेट बड़ी थी, आसालंका की बहुत बड़ी विकेट थी और Dasun Shanaka the man in form, the hero captain of Sri Lankan cricket team, क्या वो अकेले लड़ रहे हैं और क्या फाइट से वो लड़ रहे हैं और क्या खूबसूरत दसुन शनाका लड़ रहे हैं और उतना ही खूबसूरत बॉल पड़ा kuldeep yadav की तरफ से दसुन शनाका को का विकेट लेने के लिए। तो kuldeep yadav ने अपना मैजिक जगाया, साथ में मोहम्मद siraj और umran malik की भी फायर नजर आई। इंडिया क्रिकेट फ्रेटर्निटी वो बड़ी हैरत को ने, क्योंकि जिस तरह kuldeep yadav ने आज भी ये पूरे कोलैप्स को जो इंजीनियर किया ना मिडिल ओवर में।